नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गढ़वा में रूप अलंकार ज्वेलरी दुकान में नगद सहित सवा करोड़ के गहनों की लूट। गढ़वा शहर के अति व्यस्त गढ़देवी चौक पर तीन हथियारबंद लुटेरों ने रूप अलंकार नामक ज्वेलरी की दुकान लूट ली है। घटना मंगलवार की रात आठ बजकर चालीस मिनट से नौ बजे के बीच की है। लुटेरों ने पचास हजार रुपये नकद के अलावे हीरे, सोने व चांदी के करीब तीन पॉइंट आठ किलो आभूषण लूट लिए हैं। लूटे गए आभूषणों की कीमत एक पॉइंट दो पाँच करोड़ आंकी गई है। डकैत जाते जाते सीसीटीवी का डीवीआर भी अपने साथ ले गए। इस दौरान दहशत फैलाने के उद्देश्य से एक गोली दुकान के अंदर तथा एक गोली दुकान के बाहर चलाई गई। घटना को अंजाम देने के बाद लुटेरे आराम से बाइक से चलते बने। इस संबंध में प्रतिष्ठान के मालिक संजीव कुमार उर्फ जय सोनी ने गढ़वा थाना में तीन अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। सूचना मिलने के आधे घंटे के अंदर गढ़वा पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार पांडे भी घटनास्थल पर पहुँचे और प्रतिष्ठान के मालिक जय सोनी के साथ बात कर घटना की पूरी जानकारी ली है। बोकारो में 25 लाख का इनामी नक्सली चंचल का दस्ता घिरा। बोकारो जिले के झुमरा व जिनगा के बीच हलवे कामलचुम्बा के पास 25 लाख का इनामी नक्सली वीरसेन उर्फ चंचल का दस्ता घिर गया है। सुबह 10 बजे से ही चारों ओर से Barhi cobra battalion, CRPF, Jharkhand Jaguar व स्थानीय पुलिस के जवान घेराबंदी कर बैठे हुए हैं। सुबह 10 बजे नक्सलियों के दस्ते ने रुक रुक कर सुरक्षा बलों पर दो बार फायरिंग की। फायरिंग की घटना में दोनों ओर से किसी को गोली लगने की सूचना नहीं है। बता दें, मंगलवार से ही नक्सली और सुरक्षा बलों के बीच फायरिंग चल रही है। सुरक्षा बल के जवानों ने कड़ी घेराबंदी करते हुए बुधवार को नक्सलियों को करीब पहुँच गए थे। इसी बीच दस्ते में शामिल नक्सलियों ने फायरिंग शुरू कर दी। बोकारो एसपी प्रियदर्शनी आलोक ने बताया है कि दस्ते में संभवतः 15 से 20 की संख्या में नक्सली हैं। Jharkhand के स्कूलों में तिथि भोजन हुआ या नहीं, जिलों ने नहीं दी जानकारी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में विशेष अवसरों पर तिथि भोजन कराने की व्यवस्था है। जिलों को आयोजन के बाद रिपोर्ट देनी थी, बावजूद इसके 2023-24 शैक्षणिक सत्र में इसका आयोजन स्कूल में हुआ या नहीं, इसकी जानकारी स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग को नहीं है। किसी भी जिले ने इससे संबंधित रिपोर्ट शिक्षा विभाग के मध्याह्न भोजन प्राधिकरण को नहीं दी है। एमडीएम प्राधिकरण की निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसे गंभीरता से लिया है। उन्होंने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दिया है कि जिला का नाम, तिथि भोजन के आयोजन की तिथि, कुल विद्यालयों की संख्या, लाभान्वित छात्रों की संख्या, विशेष भोजन का विवरण, समुदाय, व्यक्ति द्वारा उपलब्ध कराए गए विशेष भोजन का विवरण और उपलब्ध कराए गए भोजन के खर्च की जानकारी दे।
16 फरवरी के भारत बंद को कांग्रेस झामुमो का समर्थन। देश भर के किसान संगठन द्वारा अपनी मांगों के समर्थन में और केंद्र सरकार के द्वारा किसानों के साथ किए जा रहे व्यवहार के विरोध में 16 फरवरी को बुलाए गए भारत बंद का कांग्रेस और झामुमो ने समर्थन किया है। 16 फरवरी के भारत बंद का समर्थन Jharkhand में भी कांग्रेस और झामुमो पूर्ण रूप से करेगी। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की ओर से जारी दिशा निर्देश के आलोक में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने सभी जिला अध्यक्षों, प्रदेश पदाधिकारियों को अपने अपने जिलों में भारत बंद का समर्थन करने का निर्देश दिया है। राजेश ठाकुर ने कहा है कि देश अराजकता के दौर से गुजर रहा है। किसान एमएसपी की कानूनी गारंटी के लिए सड़कों पर हैं। देश का युवा रोजगार के लिए सड़कों पर उतरने को बाध्य है। औद्योगिक संस्थानों को हर हाल में पचहत्तर प्रतिशत नौकरी स्थानीयों को देनी होगी। सीएम Cm champai Soren ने कहा है कि राज्य के बुनियादी ढांचा को मजबूत करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। राज्य के सभी औद्योगिक क्षेत्रों में बिजली, पानी, सड़क समेत तमाम आधारभूत संरचनाओं को मजबूत किया जाएगा। यहाँ औद्योगिक समूहों को सरकार की ओर से कई रियायत तथा सुविधाएं दी जाएंगी, लेकिन तमाम कंपनियों और संस्थानों को यह सुनिश्चित करनी होगी कि स्थानीयों को पचहत्तर प्रतिशत नौकरी देनी है। सरकार ने इस बाबत जो कानून बनाया है उसे हर हाल में पालन करना होगा। उन्होंने यह भी कहा है कि युवाओं को रोजगार देने के लिए सरकार समुचित कदम उठा रही है। मुख्यमंत्री बुधवार को सरायकेला खरसावां के गम्हरिया प्रखंड स्थित अपने पैतृक गांव जिलिंग गोड्डा में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। तेईस फरवरी से रांची में भारत इंग्लैंड के बीच होगा चौथा टेस्ट। राजधानी रांची के जेएससीए स्टेडियम में 23 फरवरी से 27 फरवरी तक भारत और इंग्लैंड के बीच चौथा टेस्ट मुकाबला खेला जाएगा। इसको लेकर जेएससीए प्रबंधन ने तैयारी शुरू कर दी है। पिच से लेकर खिलाड़ियों के ठहरने और खाने पीने के प्रबंध में जेएससीए प्रबंध जुटा है। टिकटों की बिक्री की भी तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। बुधवार को जेएससीए ने जानकारी देते हुए बताया कि जमशेदपुर में उन्नीस फरवरी को और रांची में 20 फरवरी से मैच के टिकट उपलब्ध हो जाएंगे। रांची के खेल प्रेमी 20 फरवरी से काउंटर से टिकट ले सकेंगे। बता दें कि टिकट की कीमत में खाना पीना शामिल नहीं है। चंपाई मंत्रिमंडल का विस्तार 16 को दो डिप्टी सीएम होंगे। Jharkhand में चंपाई सोरेन सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार 16 फरवरी को होगा। यह तय माना जा रहा है कि नए मंत्रिमंडल में चार से पांच नए चेहरे होंगे। नए मंत्रियों में से दो को डिप्टी सीएम का दर्जा मिलेगा। इनमें एक झामुमो और दूसरे कांग्रेस कोटे से होंगे। हेमंत सोरेन की कैबिनेट में कांग्रेस कोटे से जिन चार चेहरों को जगह मिली थी, उनमें से एक आलमगीर आलम Cm champai Soren के साथ विगत दो फरवरी को शपथ ले चुके हैं। बाकी तीन चेहरों में से दो को बदले जाने की चर्चा है। इनमें डॉक्टर रामेश्वर उरांव पूर्व की सरकार में वित्त एवं योजना सह खाद्य आपूर्ति एवं सार्वजनिक वितरण मामलों के मंत्री थे। वे छिहत्तर वर्ष के हैं और उन्हें उम्र के तकाजे के आधार पर ड्रॉप किया जा सकता है।
Jharkhand में अब एमआरपी से ज़्यादा में शराब बेची तो खैर नहीं। राज्य में अवैध शराब के निर्माण, बिक्री व एमआरपी से अधिक कीमत वसूली पर रोक लगाने के लिए उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग इन दिनों सक्रिय है। होली, वर्तमान वित्तीय वर्ष के समापन व लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी जिलों में तैनात सहायक आयुक्त उत्पाद, सभी एसएसपी, एसपी व शराब बिक्री में लगी प्लेसमेंट एजेंसियों को पत्राचार कर विभाग की ओर से अवैध शराब के धंधे को रोकने को कहा गया। ऐसा इसलिए ताकि लोगों तक गुणवत्तापूर्ण शराब पहुँचे और राजस्व में भी वृद्धि हो सके। आयुक्त उत्पाद ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी से अनुरोध किया है कि लोकसभा चुनाव, होली आदि के मद्देनजर अवैध शराब के निर्माण व बिक्री पर रोक लगाने के लिए सघन छापेमारी अभियान चलाए। लोकसभा चुनाव को लेकर 10 मार्च के बाद कभी भी हो सकती है घोषणा। लोकसभा चुनाव का शंखनाद जल्द होगा। 10 मार्च के बाद किसी भी दिन तारीखों का ऐलान हो सकता है। जानकारी के अनुसार इस बार Jharkhand में 14 लोकसभा सीटों के लिए दो चरणों में मतदान कराए जाने की संभावना है, जबकि 2019 में चार चरणों में मतदान कराए गए थे। जल्द ही इलेक्शन कमीशन की टीम Jharkhand आएगी। इधर Jharkhand में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए कई दिशा निर्देश भी दिए जा रहे हैं। Jharkhand में चुनाव आयोग मतदान प्रतिशत बढ़ाने के उद्देश्य से मतदान केंद्र को आवासीय सोसाइटी कॉलोनी में भी बनाने का निर्णय लिया है। इससे लोग अपने घर के नज़दीक मतदान कर सके। बता दें, लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की टीमों का दौरा जारी है। आंध्र प्रदेश का दौरा चुनाव आयोग की टीम ने कर लिया है। वहीं 15 फरवरी को उड़ीसा और 20 फरवरी को आयोग की टीम बिहार का दौरा करेगी। Jharkhand के 11 जिलों के जेलों में होगी कक्षपालों की नियुक्ति। Jharkhand के 11 जिलों के जेलों में संविदा के आधार पर कक्षपालों की नियुक्ति होगी। इसको लेकर जेल आईजी ने आदेश जारी कर दिया है। जारी आदेश के मुताबिक 150 भूतपूर्व सैनिकों को एक साल के अनुबंध के आधार पर नियुक्त किया जाएगा। जरूरत के अनुसार इस अनुबंध को बढ़ाया भी जा सकता है। अनुबंध पर नियुक्त किए गए भूतपूर्व सैनिकों को हर महीने बीस हजार रुपये मिलेगा। हर साल सेवा अवधि के विस्तार होने पर मानदेय में आठ प्रतिशत की बढ़ोतरी की जाएगी। इन कर्मियों को एक साल में सिर्फ 20 दिन का ही क्षतिपूर्ति अवकाश मिलेगा। रामगढ़ के गोला थाना का दरोगा पंद्रह हजार घूस लेते गिरफ्तार। Jharkhand में रामगढ़ जिले के गोला थाना में पदस्थापित एसआई मनीष कुमार को हजारीबाग के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने बुधवार को पंद्रह हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ धर दबोचा है। एसीबी की कार्रवाई से थाने में अफरा तफरी की स्थिति कायम हो गई है। मौके पर ही टीम ने आरोपित एसआई को गिरफ्तार कर आवश्यक कागजी प्रक्रिया पूरी करने के बाद हजारीबाग ले गई। इस संबंध में बताया जाता है कि गोला थाना क्षेत्र के ग्राम कुम्हारदंगा निवासी सहदेव कुमार ने भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो प्रमंडलीय कार्यालय हजारीबाग में शिकायत की थी कि गोला थाना में एक केस के सिलसिले में एसआई मनीष कुमार ने उससे बीस हजार रुपये की मांग कर रहा है। मामला गोला थाना में दर्ज कांड से संबंधित है।
भाजपा व ईडी के खिलाफ Jharkhand में झामुमो का प्रदर्शन आज से। भाजपा व ईडी के खिलाफ 15 फरवरी से झामुमो राज्य भर में अभियान चलाएगा। पंचायत स्तर पर धरना प्रदर्शन किए जाएंगे। इस दौरान रांची के मोराबादी स्थित बापू प्रतिमा के समक्ष झामुमो रांची जिला समिति द्वारा भूख हड़ताल किया जाएगा। दिन के 11 बजे से 2 बजे तक यह कार्यक्रम है। जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम ने बताया है कि केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा केंद्रीय जांच एजेंसी का दुरुपयोग कर हेमंत सोरेन को प्रताड़ित करने का सिलसिला लगातार बढ़ता जा रहा है। पार्टी की केंद्रीय समिति द्वारा इसका विरोध करने के लिए कई कार्यक्रम तय किए गए हैं, जिसके तहत 15 फरवरी को मोराबाद स्थित बापू के प्रतिमा के समक्ष भूख हड़ताल कार्यक्रम किया जाएगा। लोहरदगा में सीआरपीएफ के असिस्टेंट कमांडेंट की मौत। लोहरदगा के नक्सल प्रभावित इलाका के क्रांग में तैनात सीआरपीएफ एक बटालियन के असिस्टेंट कमांडेंट आर के मीना की तबीयत बिगड़ने के बाद मंगलवार देर रात सीआरपीएफ पिकेट के क्रांग में मौत हो गई है। वह असिस्टेंट कमांडर थे। देर रात बेचैनी महसूस होने पर साथी जवान उन्हें लेकर लोहरदगा सदर अस्पताल पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इस घटना से लोहरदगा सीआरपीएफ बटालियन के तमाम अधिकारी और जवानों में शोक की लहर दौड़ गई है। बता दें, कमांडेंट राहुल कुमार ने बताया है कि राजस्थान के अलवर निवासी मांगे राम मीना के छप्पन वर्षीय पुत्र आर के मीना की सेहत कुछ समय से ठीक नहीं चल रही थी। पीएम मोदी ने अबू धाबी के पहले हिंदू मंदिर का किया उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दो दिवसीय यूएई यात्रा का दूसरा दिन है। अपने दौरे के दूसरे दिन पीएम मोदी ने अबू धाबी में बने हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया। उद्घाटन से पहले पीएम मोदी ने मंदिर की खूबसूरती का दीदार किया है। विदेश में बना अब तक का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है। इस मंदिर को वैज्ञानिक तकनीकों और प्राचीन वास्तुकला विधियों का उपयोग करके बनाया गया। बता दें, बोचास निवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था की ओर से निर्मित यह हिंदू मंदिर करीब 27 एकड़ जमीन पर बनाया गया है। इस मंदिर में तापमान मापने और भूकंपीय गतिविधि पर नजर रखने के लिए उच्च तकनीक वाले 300 से अधिक सेंसर लगे हैं। सबसे खास बात है कि मंदिर को बनाने में किसी भी धातु का उपयोग नहीं किया गया और नींव को भरने के लिए फ्लाई एश का उपयोग किया गया है। इस मंदिर को करीब 700 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है। चूल्हा जलाकर कमरे में सोए थे दंपति, पति की मौत। बोकारो के पेटरवार थाना क्षेत्र अंतर्गत पिछड़ी उत्तरी पंचायत में मंगलवार की रात चूल्हा जलाकर घर में सोने से दंपति के पति की मौत दम घुटने से हो गई, तो वहीं पत्नी कविता देवी को बेहतर इलाज के लिए बोकारो के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें, घटना की जानकारी बुधवार की सुबह उसके पुत्र श्रीकांत मिश्रा ने पड़ोसी एवं स्थानीय लोगों को दी है। उन्होंने बताया है कि वह अपनी मां को जगाने के लिए बुधवार सुबह जब उनके कमरे में गया तो दरवाज़ा बंद पड़ा मिला। जब उन्होंने दरवाज़ा खोलने के लिए आवाज़ लगाई तो अंदर से कोई जवाब नहीं मिला। इसके बाद वह दरवाज़ा तोड़कर कमरे में प्रवेश किया तो देखा कि उनके माता-पिता बेहोश पड़े हुए हैं।
लालगढ़ रेलवे स्टेशन के पास ट्रैक पर फंसी कार को मालगाड़ी ने मारी टक्कर। पलामू जिले में सीआईसी सेक्शन अंतर्गत लालगढ़ रेलवे स्टेशन के समीप बुधवार को रेलवे ट्रैक पर फंसी एक बोलेरो कार को मालगाड़ी ने टक्कर मार दी। इससे कार बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। इस दुर्घटना की वजह से करीब चार घंटे तक मेन लाइन पर ट्रेन का आवागमन पूरी तरह से बाधित रहा। भारी मकसद के बाद ट्रैक से मलबे को हटाया गया, तब जाकर आवागमन सामान्य हुआ है। जानकारी के अनुसार डंडा से तिलक चढ़ाकर बारात लालगढ़ वापस आ रही थी। रेलवे क्रॉसिंग पार करने के क्रम में बोलेरो कार रेलवे ट्रैक में फंस गई। धनबाद में खनन टास्क फोर्स ने चलाया औचक अभियान। धनबाद उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी वरुण रंजन के निर्देश पर कोयला, बालू और अन्य खनिज संपदा के अवैध खनन, भंडारण और परिवहन के खिलाफ जांच अभियान चलाया गया। धनबाद जिला खनन टास्क फोर्स ने मंगलवार रात 11 बजे से बुधवार अहले सुबह तीन बजे तक पूरे जिले में कोयला लदे ट्रकों की औचक जांच की। जांच के लिए अनुमंडल पदाधिकारी उदय रजक, जिला खनन पदाधिकारी मिहिर सालकर और जिला परिवहन पदाधिकारी दिवाकर सी द्विवेदी के नेतृत्व में तीन टीम का गठन किया गया था। तीनों टीम ने जिले के अलग अलग क्षेत्र में जांच अभियान चलाया। इसमें संबंधित अंचल के अंचल अधिकारी और संबंधित थाना क्षेत्र के पुलिसकर्मी भी शामिल रहे हैं। बसंत पंचमी पर बाबा बैद्यनाथ धाम में होती है माँ सरस्वती की विशेष पूजा। देश भर में सरस्वती पूजा की धूम है, बच्चों में खासा उत्साह देखा जा रहा है। Jharkhand के बाबा बैद्यनाथ धाम में भी बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की विशेष पूजा की जाती है। बता दें, बाबा मंदिर के वरिष्ठ पुरोहित दुर्लभ मिश्रा बताते हैं कि साल में बसंत पंचमी तिथि पर माँ सरस्वती की विशेष पूजा की जाती है। यहाँ पर माँ सरस्वती की पूजा वैदिक विधि से की जाती है। मालूम हो कि देवघर के बाबा मंदिर में 22 देवी देवताओं के अलग अलग मंदिर हैं और सभी का अलग अलग महत्व है। इन्हीं मंदिरों में एक माता सरस्वती का भी मंदिर है। इस मंदिर में प्रवेश करने के लिए मंदिर प्रांगण से भक्त माँ सरस्वती के चबूतरे पर पहुँचते हैं। सामने पीतल के दरवाजे को भक्त प्रणाम कर सिर झुकाकर गर्भगृह में पहुँच जाते हैं। 2024 में तीन से चार टुकड़ों में बंट जाएगा झामुमो बीजेपी सांसद। भारतीय जनता पार्टी भाजपा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने Jharkhand की राजनीति के परिप्रेक्ष्य में बड़ा बयान दिया है। बुधवार को डॉक्टर निशिकांत दुबे ने बाबा नगरी देवघर में न्यूज एजेंसी एएनआई से कहा है कि मैंने पहले ही Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बारे में कहा था कि उनको जेल जाना होगा। मैंने कहा था कि हेमंत सोरेन और उनके परिवार को जेल जाना होगा। बता दें, डॉक्टर दुबे ने कहा है कि मैंने जब यह कहा कि Jharkhand के कांग्रेस और झामुमो खत्म हो जाएगा, विधायक हमारे संपर्क में हैं, तो कई लोगों को लगा कि इससे कुछ परेशानी हो रही है। डॉक्टर दुबे ने एक बार फिर कहा है कि इंतजार कीजिए, Jharkhand में न 2024 में कांग्रेस नजर आएगी न झामुमो, झामुमो खंड खंड हो जाएगा। उल्लेखनीय है कि 22 जनवरी को अयोध्या में भव्य राम मंदिर में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा के दौरान देश भर के मंदिर को सजाया गया था। देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर की सजावट नहीं हुई थी। इस पर डॉक्टर दुबे ने नाराजगी जताई थी।
झुमरा पहाड़ के जंगल में दूसरे दिन भी पुलिस नक्सली मुठभेड़। बोकारो में 14 फरवरी को फिर पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हो गई है। यह मुठभेड़ झुमरा और लुगू पहाड़ जंगल के सीमावर्ती जगेश्वर बिहार थाना क्षेत्र के हलवे के डुमरपनिया के पास जंगल के इलाके में हो रही है। झुमरा पहाड़ में पुलिस और नक्सलियों के बीच यह मुठभेड़ सुबह करीब साढ़े नौ बजे शुरू हुई। एक घंटे तक दोनों ओर से ताबड़तोड़ फायरिंग हुई। पुलिस और नक्सलियों के बीच इस मुठभेड़ में एक घंटे के अंदर दोनों ओर से 25 से 30 राउंड गोलियाँ चल चुकी है। इसके बाद भी रुक रुक कर फायरिंग हो रही है। बता दें कि बीते मंगलवार को भी चतरोचट्टी थाना क्षेत्र के चुट्टे पंचायत अंतर्गत सुरक्षा बलों और नक्सलियों में मुठभेड़ हुई थी। गुमला में 15 फरवरी से शुरू होगा आंदोलन। भूषण तिर्की। झामुमो जिला कमेटी गुमला की बैठक सर्किट हाउस गुमला में हुई। अध्यक्षता जिला अध्यक्ष सह विधायक भूषण तिर्की ने की है। बैठक में पूर्व सीएम हेमंत सोरेन के साथ ईडी के अमानवीय व्यवहार को लेकर गुमला जिले की एक सौ उनसठ पंचायतों के नौ सौ बावन गाँवों में आंदोलन व पदयात्रा कार्यक्रम पर चर्चा की गई। विधायक ने कहा है कि राज्य के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन ने अपने कार्यकाल में राज्य के विकास में गति लाई, गरीब गुरबों के लिए पूरी ईमानदारी से काम किया, गरीब जनता के लिए कई महत्वपूर्ण योजना शुरू की, परंतु केंद्र में बैठी भाजपा सरकार के इशारे पर ईडी ने हेमंत सोरेन को झूठे केस में फंसाने का काम किया है। किसानों के समर्थन में उतरी कांग्रेस, एमएसपी के बाद भारत बंद का सपोर्ट। देश भर के किसान संगठनों द्वारा अपनी मांगों के समर्थन में 16 फरवरी को बुलाए गए भारत बंद का कांग्रेस ने समर्थन किया है। भारत बंद का समर्थन Jharkhand में भी कांग्रेस पूर्ण रूप से करेगी। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी द्वारा जारी निर्देश के आलोक में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने सभी जिला अध्यक्षों, प्रदेश पदाधिकारियों को कहा है कि वे अपने अपने जिलों में भारत बंद का समर्थन करते हुए इसकी सफलता सुनिश्चित करें। बता दें, प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय से जारी निर्देश में अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि देश अराजकता के दौर से गुजर रहा है। किसान एमएसपी की कानून गारंटी के लिए सड़कों पर हैं। देश का युवा रोजगार के लिए सड़कों पर उतरने को बाध्य है। अग्निवीर योजना से लाखों युवाओं का भविष्य दांव पर लग गया है। बीएड एमएड के लिए अप्रैल में होगी परीक्षा। Jharkhand के सरकारी तथा निजी संस्थानों में बीएड, एमएड, बीपीएड तथा एमपीएड पाठ्यक्रमों में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 21 अप्रैल को आयोजित की जाएगी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने इस प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। ऑनलाइन आवेदन परिषद की वेबसाइट के माध्यम से गुरुवार से भरे जाएँगे। इसकी अंतिम तिथि 15 मार्च निर्धारित की गई है। यह प्रवेश परीक्षा रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, दुमका एवं पलामू में विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। कुल 100 अंकों की इस ओएमआर सीट आधारित परीक्षा में बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएँगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा तथा प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.25 अंक काटा जाएगा।
Hemant Soren की रिमांड आज होगी पूरी। जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी की रिमांड पर पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बारहवें दिन भी पूछताछ जारी रही। गुरुवार को उनकी तेरह दिनों की रिमांड पूरी हो जाएगी। इसके बाद उन्हें रांची स्थित पीएमएलए कोर्ट में प्रस्तुत किया जाएगा। ईडी की पूछताछ लगभग पूरी हो गई है। संभावना है कि कोर्ट से उन्हें गुरुवार को ही न्यायिक हिरासत में होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में भेज दिया जाएगा। उन्हें होटवार जेल के अपर डिवीजन सेल में रखा जाएगा। बता दें, हेमंत सोरेन से ईडी ने बरियातू की साढ़े आठ एकड़ विवादित जमीन के बारे में पूछताछ की है। उनकी अन्य अचल संपत्तियों, ट्रांसफर पोस्टिंग व अवैध खनन से जुड़े सवाल भी पूछे गए हैं। चंपाई सोरेन कैबिनेट की आज होगी बैठक। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन की अध्यक्षता में राज्य कैबिनेट की बैठक गुरुवार को होगी। गुरुवार को बैठक का आयोजन प्रोजेक्ट भवन स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में शाम पाँच बजे से होगी। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने इससे संबंधित जानकारी सभी संबंधित लोगों को भेज दी है। इसी सप्ताह सोमवार को कैबिनेट की बैठक हुई थी, जिसमें 25 प्रस्तावों को स्वीकृति दी गई थी। इस दिन कैबिनेट के विचारार्थ 40 की संख्या में प्रस्ताव पहुंचे थे। अब गुरुवार को शेष बचे प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की जा सकती है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.